जय श्री कृष्णा दोस्तों, welcome back to our channel. So दोस्तों, मैं आज आपको बहुत ही यम्मी इजी से सैंडविच की recipe बताने जा रही हूँ, जो आप कभी भी बना सकते हैं, स्पेशली जब गर्मियों में लाइक कुछ मन ना हो हेवी खाने का, या इसे आप COOKING WITHOUT FIRE भी कह सकते हैं। इसे इवन बच्चे भी हमारे इजीली तैयार कर सकते हैं। और कभी आपको लाइक कुछ हल्का खाना हो, हेवी खाने का मन नहीं है और कुछ हेल्दी भी हो, तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और बच्चे भी हमारे जो स्कूल्स वगैरह में लाइक कंपटीशन होते हैं COOKING WITHOUT FIRE, उसमें भी आप ये recipe अपने बच्चों को सिखा सकते हैं। बहुत ही इजी है, सारे घर की चीज़ों से बनाइए और लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बनने में सिर्फ इसको एक मिनट लगता है, बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने bread के दो स्लाइसेस ले लिए हैं। यहाँ पे मैंने घर की बनी हुई हरी चटनी लगा ली है। अगर आप हरी चटनी नहीं पसंद करते हो तो आप दोनों स्लाइसेस पे अपने टमाटो सॉस या जो केचप आपके बच्चे या आप लोगों को पसंद हो वो आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप ब्राउन bread भी ले सकते हैं, वो और ज़्यादा हेल्दी हो जाएगी। मैंने वाइट bread ली है। उसके बाद एक दूसरे bread के स्लाइस पे मैं लगाऊंगी यहाँ पे अपनी टमाटो केचप। थोड़ी सी मेरे से केचप ज़्यादा लग गई थी, आप इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ देखिए केचप को मैं अच्छे से स्प्रेड कर दूंगी अपने bread के पीस पे। और उसके बाद जो सबसे ज़्यादा मैजिकल आप कह सकते हैं, जो मेन इंग्रेडिएंट हम इसमें यूज़ करेंगे वो होगी हमारी एक नमकीन, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। दोस्तों ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। अगर आप वो नमकीन नहीं यूज़ करना चाहते तो आप कोई भी और जो नमकीन आपके बच्चों को पसंद हो, आपको पसंद हो और जो आपके गेस्टों को पसंद हो, क्योंकि ये नाश नाश्ता से इंस्टेंट गेस्ट आ जाते हैं, कुछ समझ में नहीं आता, गर्मी का टाइम है, बहुत ज़्यादा कुछ गैस पे नहीं बनाना है, लाइक COOKING WITHOUT FIRE करनी है, हेल्दी यमी एंड इंस्टेंट, तो आप तब भी बना सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पे खीरे और प्याज के पीस लिए हैं। आप चाहें तो आप पतले पतले टमाटर के पीस, पत्ता गोभी, पनीर के पीस वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे केवल प्याज और खीरे के स्लाइसेस को ऐड कर रही हूँ और स्लाइसेस बिल्कुल पतले रखते हैं, ज़्यादा मोटे स्लाइसेस रखेंगे तो सैंडविच ज़्यादा हैवी हो जाएगा और जिसमें टेस्ट आएगा वेजिटेबल्स का, लाइक हमारे इन चीज़ों का, वो प्रॉपर नहीं आएगा, लाइक बहुत अजीब से लगेंगे। तो पतले पतले पीसेस काट के रखने हैं जिससे कि इसमें अच्छे से सेट हो जाएँ। इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ दोस्तों ये नटखट नींबू लेमन हिट है और जो है बीकानो का। दोस्तों ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, पर इसका जो टेस्ट हमें सैंडविच के साथ जो लगा ना, वो कॉम्बो बिल्कुल परफेक्ट लग रहा था, टेस्ट बहुत अच्छा आ रहा था। और इसका जो टेस्ट है ना, लाइक लेमन फ्लेवर है तो हल्का सा खट्टा खट्टा सा है और मिर्ची नहीं है और क्रिस्पी बहुत ज़्यादा है। तो इस तरह से इसको अच्छे से आप इस पर स्प्रेड कर लीजिए और फिर इस दूसरे bread के पीस को इस पर अच्छे से लाइक प्रेस करके इसको कोई भी मनचाही शेप में आप कट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको किनारे नहीं यूज़ करने तो आप वो भी कट करके bread को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगी कि किनारे समेत यूज़ करें तो प्रॉपर क्या है, एक जैसे सैंडविच में पेट भी भर जाता है लाइक, और देखने में अच्छा लगता है और वेस्टेज भी नहीं होती है। लेकिन आपके बच्चे नहीं खाते, आप नहीं खाते तो आप इसके किनारे भी हटा सकते हैं। तो यहाँ से मैंने ये बीच में सेंटर में से कट कर लिया है और आप इसका कलर देखिएगा और जब आप खाएँगे मतलब मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप एक बार ये recipe इस नमकीन के साथ ज़रूर ट्राई करें कि मेरे यहाँ तो ये फेवरेट है, जब भी हमें कुछ नहीं समझ में आता, हल्की फुल्की छोटी मोटी भूख होती है तो हम लोग यही सैंडविच को ट्राई करते हैं। तो आप भी करिएगा। सो दोस्तों thanks for watching this video must try.